तो अभी मेरे पाद एक लोगो आया है जिसमें जो है मुझे टाइपोग्राफिय करनी वह भी पॉलिकॉन के अंदर तो एस यह है साइडियो वूमें इंजिनियर्स तो इसमें आज जेगा सबसे पहले हम बनाएंगे उसके ग्रिट्स सबसे पहले क्या करेंगे आप जैसे हमने लास्ट टाइम के सरकल के पॉलिकॉन में किया था तो लाइन ली यहां से एक लाइन बना दिया इसको आपको कर दें अभी जो है वन और इसकी हमें 14 कॉपे लेनी है एक अल्रेडी है यहां से एक थोड़े गैप पे कॉपी ले लिए दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दर्स ग्यारा बारा तेरा चौड़ा यह 14 कॉपी आ चुकी है इसके बदर में क्या करना एक पॉलिकॉन लेना है और यहां पे क्लिक करके 6 पे ओके करना है तो एक पॉलिकॉन ले लिए आप कि यह लाइन जब आये तो बिल्कुल इसके ओड़ी कर सकता है यहां ते क्लिक करना है वही इसको जो एक और चाहिए और वर्टिकल चाहिए चाहिए क्लिक चाहिए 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 जो यह वाले सका चल रहा है पॉलिकॉन का हमें उस पे पर चाहिए यह करेंगे पर इसको रूटेट करेंगे जो लाइन उपर है ना उसी के उपर आपको उबलेफ करें अब यहां से इसको पकड़ें और थोड़ा से लिचे की तरह है ठीक है अब बिल्कुल सही हो गई किसी तरीके सापको क्या करना है कंट्रोल सी कंट्रोल एफ और राइट क्लिक करके ट्रांस्फॉर्म रिफ्लेक्ट अब जो सरका आपकी जो पॉलिगॉन बनाया था आपने वह डिलीट कर दो तो इस तरह से आपको ग्रेट बन चुगी है इसकी जो वेट है वह कम कर दें 0.5 कर पॉलिगॉन से कुई भी टाइप करने के लिए आपकी ग्रेट रैडी है ठीक है अब इसको पकड़ें और कॉपी लेकर साइट के लिए अब आपको क्या करना है इन सब को स्लैक करना है और एस डब्लीवी लिखना आम है तो यहां पर रखता हूं कैसे लिखा जाएगा ठीक सरकल में बनाया था शेप बिल्ड टूल ली और यहां पर आपका जो ब्लैक होना चाहिए उपर अब यह देखें मिट है कैसे पते जाए मिट है इसके यहां से नोक्त बनीवी होगा यह मिट है हमें मिट पे जो है एक लाइन कीच देनी है डब्लीव के लिए यहां पकड़न इस तरफ एक लाइन आएगी और इस तरफ एक लाइन एक ओट एक टो यह टो यह डबलीव का शेप बन जाए रहों इसके बाद एस बनाएंगे उसके बाद हम लोग टीवन एक तो सबसे पहले हम डबली गड़ा कर लेता है शेप बिल्ड टूल से यहां से आपको यू बनान यहां से बनाए यहां से कुछ भी स्पेस नहीं चुटने चाहिए और यहां से नीचे यहां स्ट्रेट नहीं करना वल्के तो आपको यहां से यू करना है अब यहां से यूबर करना है यहां पर यहां पर इसको मिलाना है अचाह बीच में देखें यहां दारी होती है यह वी आपको कवर करनी पड़िए यहां से इसको क्लिक करते हैंगे यह भी बन जाए अब यहां से आपको देखें इस तरह से डब्ली आपको बन चुगा है यहां से आपको यह कवर करना है तो दुबार आप क्या करेंगे यहां से इसको डूलेंगे और यहां से इसको कुछ भी स्पेस बश्चना नहीं चाहिए जो आपका टाइप उसके अंदर है यह डबली बन चुगा है बिल्कुल बैतरीं से अब क्या करेंगे हमें एस बनाने तो यह आपका मेड़ है मेड़ पे आप एक लाइन बना देए ताके आपका आईडियो हो जाए कि कौन सा मेड एक पीच में गैप होना चाहिए अब यहां से देखें यहां से हमें अमें अच्छाहिए यहां से थ कर रहा है और यहां साके इसको इस पर्फेक्ट बन जो आगर बीच में कोई आ रहे हो इस तो वहां जाके जूम करके यहां साके इसको क्लिक करेंगे तो यह खतु है बन चुका है अब यहां पर गैप का में यहां पर यहां तो यहां से दुबारए टोल और यहां पर खुर फेर लिखना है हमें लिखना है तो यहांपे यहां बनाएंगे एक से छोड़के यहां पर एक लाइन बनाने यह इतनी यहाद आप प्रैक्टिस करेंगे उतना आपको आईडियो होगा कि कैसे काम करेगा ठीक है अब यहां पर बीच में चाहिए बीच में यहां पर चलता मुझे कि यहां पर यह वाले जो है यह बना दिया अब यहां से यू करना पड़ेगा और यहां से इस तरह से इभी बन चोगा तो इस तरह से आपने एस जब्यू लिख दिया भी यह आपका है यह डिलीट कर दें है यहां से यह डिलीट कर दें अब हम जो इसको कलर भी दे सकते हैं एक बैकराउंड एक करें आप चाहिए तो डिलीट कर सकतें अपनी और यह आगे आपका यहां से आपने जो है एक बैकराउंड लिया मेंड अलाइन किया बैकराउंड कर चेंज किया पीछे लेगा है और आपके जो फॉंड है उसको आपने इसको और भी बैतर कर सकते हैं कैसे शिर्फ आपको देखें यह वाले जैसे यहां पर यह जा रहा है तो यह बिल्कों इसको बनाते हुए अगर वह आपसे जादर ग्रीट सेलेक्ट हो जाए तो इन दुनों को स्लैक करें और नीचे के तरफ यूपर एक दवा इसके एंगल पर आना चाहिए बिल्कुल बिल्कुल सही हो गया है और इसमें चाहिए तो आप पॉलिकॉन से जो है वह आउटलाइन प्लिकॉन दे सकते हैं यहां से पॉलिकॉन मनाया आपने उसी एंगल पर स्लैक किया और इसके मिड्ग अलाइन कर दिन को तो थोटा सा बड़ा करना है आपको और यहां पर पे लिकर जाकर पे पुल कर दें फ्ट्रोक कर दें तैन तो इस तरह से देगें आपने बैतरीम सा LWE का polygon में convert कर दिया तो उमीद हैं ये class आपको अच्छी लगी होगी हम future में भी इसी तरह की बहुत सारी class पढ़ेंगे जिसमें ratios और grids के मदद से हम typography करेंगे तो अगर इक आपको अच्छी लगी इसको like करें, subscribe करें, share करें bell icon पर दरू क्लिक करें, ताके मेरी future videos आपको time पर मिल सकें Thank you